कहानियां कहते जाएं, कोई सुने ना, कुछ असर ना पड़े, तो कहानी कहने का मकसद ओरिजिनली क्या है आपका? बाकियों का पता नहीं, अनुभव सिन्हा ये खुद से सवाल पूछते हैं खुद की किसी भी प्रोडक्शन से पहले, ये एटलीस्ट सोच के मुझे तो अच्छा लगता है। आओ उनके लेटेस्ट काम के बारे में बातें करते हैं आज। Hey all, my name is Sucharita. Welcome back channel पर। I hope you've been watching, क्योंकि यहाँ कोशिशें चल रही हैं, इंटरव्यूज, रिव्यूज, जल्द ही कुछ और नई चीज़ें। ऑल्सो आगे बढ़ें उससे पहले SUBSCRIBE कर लें। Right below this there is a nice big white button जिस पे लिखा है SUBSCRIBE, हाथ लगा दें बस एक उसको फटाफट। Today come let's talk about Anubhav Sinha series IC 814 The Kandahar Hijack, starring Vijay Varma, Dia Mirza, Manoj Pahwa, Naseeruddin Shah and honestly like 20 other incredible actors. Patralekha, now streaming on Netflix. 25 साल पुराना यह वाकया मिलेनियल्स को तो शायद याद होगा। इस शो के कास्ट से जब मैंने बात की थी, पूछा था कि मेमोरी है आपको उस दिन की जब 24 दिसंबर 1999 को 24 आवर्स की न्यूज़ साइकिल से पहले ये खबर दूरदर्शन पर आई थी कि काठमांडू से उड़ा एक एयर इंडिया का जहाज़ इंडियन एयरलाइंस हाईजैक हुआ है। पहली बार ये शब्द हमने तब सुना था, hijack. And I remember thinking even as a child कि हिंदी में इसको क्या कहते हैं, अपहरण। इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को किडनैप कैसे कर सकते हैं? उस एयरप्लेन के पायलट की किताब फ्लाइट इनटू फियर से प्रेरित हो ये सीरीज में सवाल यही है। जो प्लेन उस दिन हाईजैक हुआ उसके अंदर बैठे 176 यात्रियों का अपहरण ही तो हुआ था, तो क्या उस वाक्य को हम एज अ ह्यूमन स्टोरी नहीं देखना चाहिए हमें, instead of just as an act of disruption, organised crime, a historical event? Yes, but उस दिन और उस हफ्ते की ह्यूमन कॉस्ट को एस्टैब्लिश करने अनुभव सिन्हा इस्तेमाल करते हैं स्टीरियोटिपिकल वेल एस्टैब्लिशिंग शॉट्स। <laughs> उस इल फेटेड विमान में चढ़ते हुए लोगों का प्रिडिक्टेबल सा एक मॉन्टाज आता है स्टार्टिंग में, कप्तान के परिवार को करी गई एक आखिरी फ़ोन कॉल सुनाई देती है, मुस्कुराती हुई एयर स्ट्यूडेसेस और कई ओवरहेड बिन्स में रखे जा रहे कैबिन बैग्स के शॉट्स। मंडेन है, ओवर्टली फेमिलियर भी, शायद इसीलिए ये यहाँ रखे भी गए हैं कि आने वाला जो केओस है वो इस सब के मुकाबले और जारिंग लगे। एक उड़ान जो बिल्कुल ही रूटीन थी, कितनी जल्दी एक बुरे सपने में तब्दील हो गई। ये शो ये भी कहना चाह रहा है कि एक या दो नहीं, 600 डायरेक्शन से 600 किस्म के लोग इस दिन से जुड़े हुए थे। And as such major chunks of the action take place in multiple locations, not just on the aircraft. Kathmandu का सब प्लॉट जिसमें अभिनेता अनुपम त्रिपाठी आपको नजर आएंगे, एक दूसरी ओर दिल्ली में एक न्यूज़पेपर है जिसको कुछ खबरें मिल रही हैं, लीक हो रही हैं, एडिटर हैं उसकी Dia Mirza, वो रेटिसेंट हैं, छापे या नहीं छापे, प्रेस की responsibility etcetera. A control room in Delhi is set up with the chiefs of staff butting heads and inside the flight itself.
Of all of these, the writing focuses mostly on Delhi, जहां पर सरकारी ऑफिशियल्स हैं, और काठमांडू से कंदहार पहुंचा ये प्लेन। मीडिया की इन्वॉल्वमेंट इस इवेंट में थी या नहीं थी, उसका असर हुआ या नहीं, ये मुद्दा उठता ज़रूर है पर किसी खास इम्पैक्टफुल निष्कर्ष तक पहुंचता नहीं। Dia Mirza और अमृता पुरी कुछ बैंटर करती हैं, डिसएग्री करती हैं, पर जो सब प्लॉट ये कहना चाह रहा था कि मीडिया को रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा, नहीं तो लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स में नुकसान होगा, जो आजकल हमें दिख रहा है, हो रहा है, वो जल्द इस्टेब्लिश कर देने के बाद the writing in that subplot struggles to find relevance. The stakes are never raised high enough here when the media is concerned, and all is lost moment is never reached. दूसरी ओर काठमांडू वाले सबप्लॉट में भी एक प्रिजनर के गैर कानूनी टॉर्चर के अलावा पर्टिनेंस यही है कि प्लेन में टेररिस्ट के अलावा भी आरडीएक्स रखा हुआ था, बट वो tension also never quite builds up. Buildup होता है तो ये मेन आक्रोश कि क्यों एक हफ्ते का समय लगा नेगोशिएशंस को अंजाम देने में। जब इस ग्रिम ट्रेजेक्टरी में प्लॉट हो जाता है settle, then the narrative gets more focused and to my opening sentence ये क्लियर होने लगता है कि इस कहानी को 2024 में क्यों दोहरा रहे हैं नेटफ्लिक्स पर। जितनी इंटेंसिटी और अर्जेंसी प्लेन में बैठे hostages और कैबिन क्रू को महसूस होती है, उसके ट्रेजिकली ऑपोजिट पेस में ब्यूरोक्रेसी परमिशन देती है सरकारी ऑफिशियल्स को कोई भी डिसीजन लेने की। एक जनरल हैं जो बेताब हैं एक्शन लेने के लिए, पर बिना परमिशन के कार्रवाई के वो हिल नहीं सकते, और परमिशन है कि आने का नाम नहीं ले रही है। Interestingly, this sense of urgency inside the plane by the end of the series is entirely reversed as the hostages and terrorists spend time together. एक मौत का डर धीरे-धीरे गायब सा हो जाता है, अंताक्षरी खेलते नजर आते हैं, खाना खा रहे हैं आपस में फ्लाइट में। जब on ground Kandahar finally team पहुंचती है बाहर से और कुछ खलबली डिसीजन मेकिंग में नजर आती है। So it's just kind of flips and it's really interesting to see how seamlessly that is done. अच्छा, इस शो की मंशा ये नहीं है कि दिखाएं देश एक कितना महान है और दूसरा कितना corrupt, Ungliyaan uthaaye ki yeh 5 log bas kharab they और terrorism ka darromdar inhi par rakh diya jaaye। There are many things that make monsters out of men, and to hold a country or a religion or only one agenda responsible for it will not get us any closer to the root cause. Plane ke andar bhi business class passengers और ek gora passenger khud ko baaki hostages se oopar zyada important samajhkar preferential treatment ki ummeed rakhte nazar aate hain, toh kya yeh class divide responsible nahi hai logon mein bhare hue gusse ke liye to a certain level? Shared adversity के बीच भी societal divides agar intact रहेंगे तो दुनिया कल से बेहतर कल होनी शुरू कैसे होगी? Captain Devi Sharan, played by Vijay Varma, comes across as the protagonist of the series, जो कट थ्रू करता है इन डिवाइड्स को। प्लेन उड़ाना भी उन्होंने सीखा, लेकिन खुद को टॉयलेट के फ्लश के मैकेनिज्म को ठीक करना भी सिखाया। पूरी सीरीज में यही एक कैरेक्टर सेल्फ कंट्रोल में नजर भी आता है, जिन पर भरोसा किया जाए। Someone who's not prone to giving into histrionics, into emotion, thinking with a clear head at all times despite the gun on his neck. By painting this character in this overtly positive light as the literal driver, the Sarathi, सीरीज कह रही है कि क्राइसिस से कम्युनिटीज़ को बाहर निकालने के लिए नेता या लीडर ऐसा बनना होगा जो किसी काम को नीचा ना समझे, ना दुश्मन की कैपेबिलिटीज़ को कम, जो अपने परिवार का भी सोचे और डिप्लोमेसी का भी, जो दुश्मन को पहचान कर गुस्से में एलिमिनेट करने की जगह उसको इंसान की तरह देखे जिसके अंदर मर्म हो। And that being soft in the face of a calamity might be the prudent thing to do if you're a leader. It doesn't make you any less of a man or any less of a protector. इस पूरे शो में एक सेंस ये है that creators of this series are more focused on the overall plot and the types rather than on the individuals living through this nightmare, barring a few, both inside the plane and outside. Arvind Swami को तालिबानी एक्सटर्नल मिनिस्टर अफेयर के साथ बातें करने ज़रूर भेज दिया जाता है, पर खुद की टीम के अंदर उन्हें शायद as an outsider South Indian के तौर पे देखा जाता है subconsciously. For instance, when he doesn't understand Kumud Mishra and Manoj Pahwa's North Indian slang in conversation and asks what their jokes mean, it is only slightly amusing to the Hindi-speaking uh, counterparts in his team. But we don't quite explore this so much. Anubhav Sinha और को क्रिएटर त्रिशांत श्रीवास्तव केयरफुली कोशिश करते हैं ओवर सिक्स एपिसोड्स ये दिखाने की कि हाईजैकर्स मोनोलिथ नहीं थे। इसमें भी the writing tries its mightiest best to not preach you about good Muslims versus bad Muslims, क्या इस्लामिक है और क्या नहीं। They are aware of the ramifications of making any statements today through their art. जिन तालिबानियों ने इंडियन गवर्नमेंट के साथ उस टाइम कोऑपरेट किया था, were they good? The Taliban is inherently an evil organization. The terrorists were human who didn't want any passengers to starve, उनको खाना खिलाया, but they did kill a man inside that flight. Perhaps to not come across as too decisive in their judgment of anyone on screen, throughout these six episodes, real life footage भी बार-बार हमें अनुभव दिखाते हैं, reminding you कि ये सब असल है, मन घड़ंत यहाँ पर कुछ नहीं। आमतौर पर इस चॉइस की फ़ैन नहीं हूँ मैं, क्योंकि न्यूज़ क्लिप्स देखने लगे तो जो फिक्शनल दुनिया बनी है, एक्टर्स, फ्रेमिंग, स्टोरी, इसकी मिथ्या इंस्टेंटली टूट जाती है। पर यहाँ the edit cuts back to real footage so much, I think we ought to qualify this series as a docudrama. And if you begin to look at it as a नाटकीय रूपांतरण of the events, it sticks the landing quite well. एक reminder that even in the midst of horror, humanity can surface in the most unexpected ways, and that reality, in fact, is stranger than fiction. At least it was this one time. In one such cutaway to grainy footage from 1999, you see an angry man yell to a TV news camera, "When the middle class revolts, there is a French Revolution." It might just be the most powerful moment of this series. Indian middle class की outrage at the government's handling of any crisis cannot and must not be taken lightly, चाहे सरकार अटल बिहारी की हो या जो बाइडन की अब्रॉड। सरकारी रिस्पॉन्स, ब्यूरोक्रेटिक इनर्शिया और एपथी के चलते जितना डिले होता जाएगा, उतना गुस्सा और आक्रोश बढ़ता रहेगा और जवाब मांगने लोग सड़कों पर उतरेंगे। It is inevitable. खैर, इतना सब कुछ मुझे तो मिल गया ये शो देखकर। I carried its subtle anger, notes of hope mixed with despondence, heroism intertwined with loss, and of course the overall satisfaction of watching a taut thriller as well. तो देखें ये शो आप और बताएं what worked for you and what didn't. The series is now live on Netflix.
So, on a scale of 1 to 10, IC 814 The Kandahar Hijack is 3 या 4 lines of dialogue आती हैं सुशांत सिंह और यशपाल शर्मा के हाथ, disappointingly. But watching Manoj Pahwa negotiate with the terrorists like your garden variety uncle ji, it was morbidly fascinating. देखो फिर बताना मुझे। शो की आधी कास्ट का इंटरव्यू करने मिला था मुझे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ नीचे, देखिएगा। और SUBSCRIBE करने का लिंक भी वही है, राइट नेक्स्ट टू इट, वो भी क्लिक कर लीजिए। My name is Sucharita, thank you for stopping by.